सो हेलो दोस्तों, की हाल चाल थोड़े सारे दा, फिर तो एक बार स्वागत है मेरे एक नए ब्लॉग। सो गाइस डेट है आज 9 अक्टूबर 2022, टाइम हो रहा है सुबह के 4 बजे और देख पा रहे हैं मैं सड़क पर अकेला चल रहा हूँ, पूरा यहाँ कोई नहीं है। मैं जा रहा हूँ delhi. तो मेरे को जो बुलाया गया है delhi 11 अक्टूबर को ट्यूसडे को जाना है ऑफिस टाउन हॉल के लिए। तो अप्रॉक्सीमेट पूरे एक साल के बाद विप्रो में काम करने के बाद विप्रो में कोई ऐसा इवेंट हुआ है जिसमें हमको जाना है ऑफिस। ये भी कंपलसरी नहीं है, लेकिन मेरे को ऑफिस जाने का मौका मिला है तो मैं एक बार ऑफिस जा रहा हूँ। अभी मेरी संगरूर, वैसे मैं संगरूर से हूँ तो संगरूर से मेरी delhi की ट्रेन है। आज संडे है इसलिए मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूँ क्योंकि ट्यूसडे को तो सुबह सुबह पहुँचना ही है 10 बजे और मंडे को तो मेरी शिफ्ट होगी, तो मैं ट्रैवल करने का टाइम नहीं है, तो आज संडे को ही ट्रैवल कर रहा हूँ। तो अभी सुबह सुबह 4 बजे में 4:30 मेरी ट्रेन है, 4:30 से ट्रेन लेके 9 बजे मैं पहुँच जाऊँगा delhi. उसके बाद फिर वहीं पे रहूँगा, मंडे को वहीं से शिफ्ट करूँगा और उसके बाद अभी देखते हैं delhi जाके भी शायद या तो किसी हॉस्टल या होटल में रुकूँगा, तो फिर वहीं से ही मंडे को शिफ्ट करूँगा और ट्यूसडे को फिर सुबह सुबह मैं निकल जाऊँगा ग्रेटर नोएडा के लिए अपने ऑफिस के लिए। तो देखते हैं आज की जर्नी कैसी रहेगी। फ़िलहाल तो मैं बहुत सारे कुत्तों का सामना करके आया हूँ सुबह सुबह, क्योंकि मेरे पास बैग वैग है ना सारे, तो वो देख के थोड़ा पीछे पड़ते हैं कि कौन इतनी सुबह सुबह सब बैग वैग लेके जा रहा है। तो ठीक, तो पूरा सुबह सुबह अकेले वॉक करते हुए तो जी आधा घंटा वॉक करने के बाद पहुंच चुके हैं संगरूर रेलवे स्टेशन पे। मेरी ट्रेन है 4:35 की, लेकिन अभी मैंने लाइव रनिंग स्टेटस चेक किया तो ट्रेन तो लेट है। 9:35 और मैं फाइनली पहुंच चुका हूँ delhi सराय रोहिला स्टेशन। और इसके बाद अभी मुझे कुछ नहीं पता कहाँ जाना है, कहाँ से एग्जिट है, क्या है, क्योंकि मैं पहली बार delhi आया हूँ। तो अब देखते हैं, मुझे यहाँ से प्रयागगंज जाना है अपने होटल में। तो जो सामने मेट्रो के लिए जाने के लिए बोल रहे हैं, यहाँ से अभी मैं आया था इधर वाली साइड से आया था, एग्जिट करी और वहाँ पे सामने वो मेट्रो जाने के लिए ऑटो वगैरह खड़े हैं। लेकिन तो जी वैसे तो मैं delhi पहली बार आया हूँ ना, तो यहाँ पे भी मुझे मेट्रो का कोई हिसाब नहीं है कि कैसे मेट्रो चलती है, कहाँ से कौन सी मेट्रो चलती है, मेट्रो स्टेशन कहाँ जाना है ना, इस रोहिला स्टेशन से मेट्रो स्टेशन कहाँ है, कुछ भी नहीं पता है। तो पूरा फुल टू फर्स्ट एक्सपीरियंस करेंगे। लेकिन यहाँ पे अभी एक दिक्कत होगी, बारिश हो रही है, तो अभी मुझे मेट्रो जाने का भी मैं सोच रहा हूँ कि जाऊँगा तो मुझे जाना है प्रयागगंज में, मतलब वो न्यू delhi रेलवे स्टेशन के पास है, तो यहाँ से वो अप्रोक्सीमेट 10 किलोमीटर दूर है, तो उससे मेट्रो से भी जा सकते हैं वैसे तो। लेकिन अभी यहाँ से मेट्रो ही 2 किलोमीटर दूर है, तो उसके लिए हमको ऑटो से जाना पड़ेगा। तो नीचे ऑटो लगे हुए हैं जो आवाज़ दे रहे हैं मेट्रो जाने के लिए, तो वहाँ जाने के लिए अप्रॉक्सीमेट 20 रुपये लग जाएंगे जितना मुझे लगता है। फिर उसके बाद 20 रुपये लगेंगे मुझे मेट्रो से आगे जाने में। लेकिन उससे अच्छा मैं अगर मतलब 50 रुपये में बाइक पे चला जाता तो डायरेक्ट पहुंच जाता बाइक पे, मेट्रो तक जाने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन अभी हो रही है बारिश तो नहीं जा पाऊँ, तो अभी मैं नीचे जाके पता करता हूँ, अगर ऑटो मुझे मिल जाएगा 60-70 रुपये में तो मैं सीधा डायरेक्ट ऑटो में ही चला जाऊँगा मेट्रो की जगह। तो देख सकते हैं ये पूरा Delhi Rohilla Sarai station. तो जी मेरे को अभी अभी किसी ने सजेस्ट किया है कि ऑटो या उससे जाने से अच्छा है कि वो ज़्यादा पैसे लेंगे, तो उससे अच्छा अगर जिस एग्जिट से मैं उतरा था ना उसके अपोजिट जो एग्जिट है अगर मैं उससे बाहर जाता हूँ तो मुझे 10 या 20 रुपये में bus direct new Delhi railway station के बिल्कुल सामने उतार देगी, है ना। तो मैं सोच रहा हूँ कि अभी मैं बस से न्यू delhi रेलवे स्टेशन जाता हूँ, फिर उसके पास ही सब होटल्स वगैरह है, तो वहीं पे सारे होटल्स वगैरह सर्च करूँगा। बारिश हल्की हल्की है तो देखते हैं, अगर नहीं बढ़ेगी तो काम चल जाएगा मेरा। पहले मैं यहाँ से आया था और उधर वाली एग्जिट चला गया था, लेकिन अब मैं इधर वाली एग्जिट जा रहा हूँ। तो जी अब मैंने यहाँ से ऑटो करा लिया है। तो भैया बस भी जाती है ना वैसे तो यहाँ से?
हाँ, बस भी जाती है, मगर वहाँ बस से कहाँ उतरोगे, वो तो बाहर मेन रोड पर उतारेगी।
तो यहाँ से अभी ऑटो कराया, अभी हम ढूंढने जा रहे हैं प्रयागगंज में होटल वगैरह देखते हैं। ये ऑटो वाले भैया ही दिखाएंगे कोई अच्छा सा होटल, तो देखते हैं उसका क्या प्राइस वगैरह पड़ेगा। भैया जिसका जो जैसा काम।
हाँ, तो सुबह आए थे 7:20, तो दोपहर 12 बजे तक रुकना था।
हाँ। अच्छा,
12 बजे तक रुके, उनको 1000 रुपये में, 1100 रुपये में मिल गया।
एक पहले होटल पे आया रेफोज विला पे, लेकिन ये पूरा फुल है। ये भैया जो हमको लेके आए। तो गाइस टाइम हो रहा है 11:10 और जैसा कि आपको पता है मैं पहुंचा था 9:30 बजे, मैं रेलवे स्टेशन पे पहुंच गया था। फिर वहां से बाहर निकला, उसके बाद मैं वहां से ऑटो लिया जैसा आपको दिखाया, तो ऑटो में बैठ गया। तो वैसे तो उस भैया ने कहा था कि पहाड़गंज जाने तक के मैं कितने लूँगा, 50 रुपये लूँगा। तो मेरे वैसे भी मेट्रो वो सब करके भी ना उतने ही लगते, लेकिन मैंने देखा जो कि ऑटो या अगर बाइक करना ना ज़्यादा ईजी था, क्योंकि वो आपको फट से पहुँचा देगा, बस से भी जाओगे तो सब जाएगा। तो मैंने ठीक है कहा कि ठीक है 50 रुपये ठीक है मुझे उतने, क्योंकि बाइक के भी उतने ही पड़ रहे थे, ऑटो के भी 50 ही पड़े। लेकिन उसके बाद फिर उसने कहा था कि अगर आपको होटल लेना है तो मैं आपको होटल दिखा दूंगा। तो वही फिर मैं जब होटल देखने गया तो उसने कहा कि भाई 50 रुपये मैं अपने लूँगा, बाकी वो होटल वाले से कमीशन ले लेगा। तो उसने मुझे 4-5 होटल वगैरह दिखाए। तो मतलब हमने स्टार्ट किया होगा अप्रॉक्सीमेट 10 बजे और अभी 11:10 हो रहे हैं। तो हमने एक घंटे में काफ़ी होटल देखे। तो मुझे काफ़ी होटल्स वगैरह लेके गया, मैं आपको सारे नाम वगैरह भी बता दूंगा कौन कौन से होटल देखे। तो वो पहाड़गंज के एरिया में ही है सारे, विद इन मतलब 500-600 मीटर के अंदर अंदर ही सारे होटल्स वगैरह थे, मतलब सारे के सारे होटल्स में लेके गया। लेकिन अब सब में दिक्कत ये आ रही थी कि वो जो रूम दिखा रहा था, तो पहले वाला जो दिखाया था उसका रूम तो बहुत अच्छा था, लेकिन उसने बोला 2500 रुपये एक दिन के। दूसरे होटल पे ले जाया, उसका भी रूम ठीक है, उससे थोड़ा कम अच्छा था, लेकिन उसने भी बोला 2500 रुपये एक दिन के। उसके बाद तीसरे होटल पे लेके गया, उसने भी बोला 2200 रुपये एक दिन के। तो मतलब सबके सब यार, मतलब क्योंकि शायद ना वो ऑटो वाले का कमीशन उसमें जुड़ रहा था, तो इस वजह से वो सबके सब क्या बोल रहे थे कि मतलब जोड़ जोड़ के पैसे बोल रहे थे। तो उसमें फिर ऐसे सारा घुमाया मुझे, 5-6 होटल घुमाई, लेकिन किसी का भी मुझे प्राइस पसंद नहीं आया। एक होटल पसंद आया, उसका तो रूम इतना ही बेकार था, उसने बोला 1500, लेकिन उसका रूम इतना ही बेकार, मतलब जो कहते हैं ना कि आज से 20 साल पुराना रूम, उसमें मतलब गंदी सी टॉयलेट लगी हुई है, इतनी गंदी येलो येलो कलर की, और पूरे प्लग टूटे हुए हैं पुराने ज़माने के, वैसा रूम था। उसके वो 1500 बोल रहे हैं। तो मुझे उनमें से कोई रूम पसंद नहीं आया उसके बाद। लेकिन फिर हमने थोड़ी सी रिसर्च मैंने ऑलरेडी कर रखी थी, जो कि booking.com से कि कौन कौन से होटल वगैरह ले सकते हैं। तो एक होटल था ये वाला स्टे बुक श्री बालाजी होटल, तो वो देखा तो उसका प्राइस हमको 1400 रुपये पड़ रहा था। तो फिर मैंने वही ऑनलाइन दोबारा बुक किया। तो अब क्या हुआ, एक ट्रेजेडी, एक फनी फनी चीज़ बताता हूँ क्या हुआ। मैंने उस भैया को कब से बोल रहा था कि इन सब के रेट ज़्यादा लग रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, तो आप मुझे सीधा श्री बालाजी होटल पे ले जाओ, मुझे वो देखूंगा, अगर मुझे सही लगा तो मैं बुकिंग करके वहीं रुक लूँगा। लेकिन वो लेके नहीं जा रहा था, क्योंकि ये होटल वाले उसको क्या कमीशन नहीं देते हैं, जो वो सिर्फ उन्हीं होटल्स पर लेके जा रहा था जो उसको कमीशन वगैरह देते हैं, इसीलिए उनके प्राइस भी ज़्यादा थे। तो फिर उसके बाद हम सारा गए तो, लेकिन अब क्या हुआ, जो उसने सबसे, मैंने बताया ना आपको वो 1500 वाला होटल जिसका रूम सबसे बेकार था, तो वो मुझे उस होटल पे लेके आया। उस होटल पे अंदर देखा मैंने, इतना बेकार था, हम वापस जाने लगे थे। मैं ऑटो में बैठा, ऑटो से बैठते ही ना मैंने सामने मतलब देखा कि उसके बगल में ही होटल का नाम लिखा है होटल श्री बालाजी। तो मैंने ध्यान से देखा तो ये तो वही होटल है श्री बालाजी स्टे बुक वाला जिसमें मेरे को जाना था। मैंने कहा भैया रुको रुको रुको, ये तो वही होटल है जिसमें जाना है, मैं आपको कह रहा हूँ। तो फिर अब वो तो फंस गया था ऑटो वाला भी, उसको रोकना ही पड़ा। तो फिर मैंने रोका, फिर मैंने जाके वहाँ पे श्री बालाजी वाले में देखा, लेकिन उसने कहा कि हम ऑनलाइन ही बुकिंग लेते हैं। तो मैंने ऑनलाइन बुकिंग बनाई 1400 रुपये, क्योंकि अब मैं पूरा थक चुका था। सब लोग ऑलरेडी 2000-2500 रेट कह रहे थे, लेकिन यही था रूम जो मुझे 1400 रुपीज़ में मिल रहा था। तो इससे सस्ती डील मुझे मिल भी नहीं रही थी। तो लोकेशन भी अच्छी थी, क्योंकि वो मेरे को लेके आया था ऑटो वाला, तो मैंने देखा लोकेशन भी अच्छी है सारी, मेन रोड के पास ही था। तो फिर मैंने क्या किया, मुझे लोकेशन की दिक्कत थी, लोकेशन तो अच्छी थी, कोई दिक्कत नहीं। तो मैंने क्या किया, बुक कर दिया वो होटल ऑनलाइन और आगे यहाँ पे आके चेकिंग कर लिया। तो ये सारा रूम है, अभी आपको बैक कैमरा से दिखाता हूँ। तो अब उसके बाद की बात की, अब ऑटो वाला मुझे 1-1.5 घंटे से घुमा रहा था, तो मुझे ऑटो वाले को वैसे तो 50 रुपये की बात हुई थी, लेकिन अब ऑटो वाले के मन से मैंने होटल नहीं लिया था। तो फिर मैंने सोचा कि चलो उसको 100 रुपये दे देता हूँ, लेकिन फिर वो कहता कि नहीं 1 घंटे से घुमा रहा हूँ तो थोड़े ज़्यादा पैसे बनते, इतने नहीं बनते। तो मैंने उसको फाइनली 160 रुपीज़ दिए ऑटो के। तो वैसे तो ये गलत था, क्योंकि मतलब उसका अगर फ़ायदा होता तो मुझे अगर मतलब वो उसके कहे हुए होटल में रुकता तो मुझे 50 ही देने पड़ते, लेकिन अब वो अपने मन से इधर उधर घुमा रहा था सारा, जबकि मैंने उसे कहा भी कि मुझे वही होटल में लेके जाओ, लेकिन वो लेके नहीं गया उतनी देर से। तो भी मैंने उसको 160 रुपीज़, मैं उसको 100 दे रहा था, लेकिन उसने 160 लिए। लेकिन ठीक है, उसने मेहनत तो की, लेकिन ये बात आपके लिए एक लेसन है कि ऐसे मतलब ट्रैश वगैरह में ना फंसे। एक बार अपने जो होटल है जो आप खुद सर्च करके आए हैं, जिनके आपको पैसे कम पड़ रहे हैं, पहले उन पर विजिट करें। अगर आपको उनकी लोकेशन में कोई दिक्कत आ रही है फिर आप ऑटो वाले को कहिए कि भैया आपके पहचान का कोई होटल है तो आप वहाँ लेके जाइए। पहले या तो ऑटो वालों के ना चलने से पहले ही पूछ ले कि भैया कि मेरा बजट इतना है 1500, आप इसी तरह का रूम दिखाना, ऐसा नहीं कि 2000-2500 के रूम में लेके जाते रहो।
तो वो लेके तो खुद जा रहा था सारे रूम में, अब वो रूम महंगे मिल रहे हैं तो उसमें उसकी गलती थी, मेरी गलती तो कोई नहीं थी। तो फिर है ना, तो उसमें इस वजह से अब मुझे जो 110 रुपये एक्स्ट्रा देने पड़े वो वैसे तो बनते नहीं थे। तो इस वजह से अगर आपको भी अपने पैसे बचाने हैं तो आप यही करिए कि सबसे पहले ऑटो वाले से जहाँ से मतलब रेलवे स्टेशन से ही बात कर लीजिए कि मेरा बजट इतना है। सबसे पहले तो यही करिए, अपने घर से रिसर्च करके आइए, जो आपको सस्ते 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 होटल मिलते हैं ऑटो वालों को कहिए कि मैं आपको 100 रुपये दूंगा कि वो आप मुझे ये वाले सारे होटल्स में ले जाओ, फिर आप उनमें से जो आपको होटल पसंद आया वो लीजिए। लेकिन अगर उन होटल में से आपको कोई भी पसंद नहीं आता अपनी रिसर्च के हिसाब से, फिर ऑटो वालों को कहिए कि हाँ भैया अब मुझे अगर आपको कोई जान पहचान का होटल है तो दिखा दीजिए। या आप उसको ये भी कह सकते हैं कि मुझे इतने में, जैसे मुझे 1400 में मिल रहा है, अगर आप 1200 1300 में दिला सकते हो तो मुझे होटल में ले चलिए। लेकिन रेट की बातों से पहले ही कर लीजिए, नहीं तो अब रेट की जैसे बहुत दिक्कत आई 2000 2500 वाले, अब वही है मुझे 110 रुपये फालतू भी देने पड़े, मेरा टाइम भी खराब हुआ। इससे अच्छा अगर मैं सीधा जो मैंने होटल पहले से ही घर से ही देख रखा था श्री बालाजी वाला, मैंने ऑटो में बैठते ही बोला था कि मुझे श्री बालाजी होटल में ले चलो, लेकिन उसने कहा कि नहीं मैं आपको अच्छे होटल में ले जाता हूँ अपने जान पहचान के, कह के मुझे ले आया। ठीक है, तो मैंने अग्री तो किया, मुझे लगा शायद सस्ता दिला दे ऑफलाइन में ऑनलाइन से, तो लेकिन ऐसा नहीं हुआ, तो थोड़ा सा तो मुझे नुकसान हुआ, लेकिन ठीक है, अच्छा एक्सपीरियंस था, आपको भी एक चीज़ सीखने को मिली, तो मेरे इस एक्सपीरियंस से आप सीख सकते हैं। अभी आपको मैं दिखाता हूँ श्री बालाजी का रूम जो मेरे को मिला है 1400 रुपीज़ में। तो आप देख सकते हैं ऐसा कुछ रूम है, ये 1400 रुपीज़ का रूम है। रूम तो यार रूम का साइज़ बहुत छोटा है, लेकिन ठीक है। यहाँ पे जितने भी रूम्स मैंने देखे ना वो सारे इतने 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 रूम्स का ना आप सोचो 2500-2500 रुपये मांग रहे थे, लेकिन अब ये रूम मुझे मिला है 1400 रुपीज़ में। और इसमें ना ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है मेरा, मतलब कि अगर मुझे आप मानो कि एक पराठा और एक चाय मिलेगी ब्रेकफास्ट में, तो 50 रुपये का पराठा और 20 रुपये की चाय, तो मतलब 70 रुपीज़ तो मेरे इसमें ही कवर हो गए। तो इसमें से मान सकते हैं कि आप 100 रुपये अगर मुझे तो इन टोटल 1300 रुपीज़ में ये रूम मिला है पूरा। तो यहाँ पे पूरा मिरर लगा हुआ है, उसके बाद यहाँ पे एसी भी लगा हुआ है, फ़ैन भी लगा हुआ है।